Alright guys, so PHP forum काफ़ी आगे तक जा चुका है। मैं सबसे पहले यहाँ पर करूँगा क्या कि अपना जैम चालू कर लूँगा, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जैम चालू करना। अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा, लोकल होस्ट फोरम में जाऊँगा और ज़रा सबसे पहले देखूँगा कहाँ तक मैंने अपना फोरम जो है वो बना लिया था। तो मैंने यहाँ पर कुछ कैटेगरीज दी थी। मैं पैरेलली एक काम और करता हूँ, अपने डेटाबेस को भी खोल के रखता हूँ। P H P my admin के अंदर मैंने I discuss के नाम से बनाया था। क्या बनाया था? I discuss के नाम से डेटाबेस बनाया था और उसके अंदर टेबलें बनाई थी। कौन कौन सी टेबलें बनाई थी? एक तो कैटेगरीज बनाई थी, एक थ्रेड्स बनाई थी। कैटेगरीज में मेरी कैटेगरियाँ आती थी और थ्रेड्स में मेरे थ्रेड आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखो, unable to install PyAudio, not able to use Python, इसमें ये सारे थ्रेड मैंने ऐड करवाए थे। अब यहाँ पर देखो, जैसे ही पाइथन पे मैं क्लिक करूँ तो यहाँ पर देखो पाइथन से रिलेटेड सारे के सारे क्वेश्चन फैच हो जा रहे हैं, जो कि पाइथन से रिलेटेड है, सिर्फ वो यहाँ पर दिख रहे हैं। और किसी और कैटेगरी में अगर लेके जाऊँ मैं आपको तो वहाँ पे कुछ दिखेगा नहीं, क्योंकि उसके क्वेश्चन डाले नहीं है अभी तक मैंने, ठीक है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि ब्राउज क्वेश्चन में अगर कुछ नहीं मिलता है तो मैं चाहूँगा यहाँ पर लिख कर आ जाए कि भाई आप जो है be the first person to ask, इस टाइप से मैं कुछ यहाँ पर लिखना चाहता हूँ कि भाई एक क्वेश्चन पूछ लो आप, जावास्क्रिप्ट फोरम से रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछ सकते हो, ठीक है। Be the first person to ask the question, इस टाइप से कुछ मैं लिख सकता हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पर अगर कुछ भी नहीं मुझे मिलता है तो ये खाली दिख रहा है, कौन सा पेज मेरा, ये मेरा thread list dot P H P है, thread list dot P H P. तो मेरा जो thread list dot P H P है वो मैं चाहता हूँ कि अगर कुछ भी ना मिले, यानी कि अगर जो I D है मेरी यहाँ पर ये वाइल के अंदर जाए ही ना, ठीक है, तो क्या होना चाहिए। तो यहाँ पर मैं एक चीज़ ऐड करना चाहता हूँ, मैं ऐड करना चाहता हूँ कि भाई कुछ नहीं मिला, ठीक है। तो मैं एक काम करूँगा, यहाँ पर मैं यहाँ पर लिखूँगा dollar got is equal to false, ठीक है, या फिर got is equal to false नहीं लिखता हूँ, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ no result is equal to false, ठीक है, sorry no result is equal to true. मैंने पहले ही मान लिया कि मुझे कोई रिजल्ट नहीं मिला, और अगर मैं इस वाइल लूप के अंदर घुस जाता हूँ तो मैं कहूँगा रिजल्ट जो है वो, ये बात गलत है कहूँगा, क्योंकि रिजल्ट मिला तभी तो वाइल लूप के अंदर घुसा। अब आप लोग कहोगे यार ये क्या कर दिया यार भाई, मैंने एक वेरिएबल बनाया है यहाँ पर जिससे मैं ट्रैक कर रहा हूँ कि क्या वाइल लूप के अंदर घुसा भी मैं या नहीं घुसा, क्योंकि अगर मैं वाइल लूप के अंदर घुसा तब क्या होगा, तब मुझे बाद में पता चल जाएगा यहाँ पे। तो मैं एक काम करता हूँ, आप लोगों को यहाँ पर एको करके दिखाता हूँ सिर्फ इसको, नो रिजल्ट को। तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ डॉलर नो रिजल्ट, सेमीकोलन लगा देता हूँ, और यहाँ पर आप लोग देखना, इनफैक्ट यह वार डंप करते हैं, वार डंप करते हैं, हमने पहले भी देखा है वार डंप क्यों करते हैं, ठीक है। तो वार डंप करते हैं एको। अब यहाँ पर रिलोड करूँगा तो यहाँ पे देखो बूल ट्रू आ गया, यानी कि नो रिजल्ट मेरा ट्रू है। तो मैं सिंपली सेफली यहाँ पर क्या कर सकता हूँ, मैं यहाँ पर एक इफ़ लगा सकता हूँ। मैं कह सकता हूँ कि भाई देखो अगर जो मेरा डॉलर नो रिजल्ट है, ठीक है, तो मैं यहाँ पर डॉलर एन आर लिख दूंगा, एन आर से नो रिजल्ट सजेस्ट करेगा मुझे, तो मैं यहाँ पर सेफली एको कर सकता हूँ be the first person to मतलब इस टाइप से मैं लिख सकता हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पर एक डाल दूंगा बोल्ड में कि be the first person to ask a question, ठीक है, क्योंकि और तो कोई क्वेश्चन है नहीं तो आप ही कर दो एक क्वेश्चन, ठीक है, ये मैं बोल रहा हूँ। तो रिलोड किया इसको मैंने, यहाँ पर ये कह रहा है कि भाई ये क्या है, बोल रहा है कि भाई आपने इफ़ को खोला, एको में सेमी कोलन लगा नहीं रहे हो, इतने पढ़े लिखे होने के बाद भी ऐसे बोल रहा है ये। तो अभी ये जो है एरर मेरा चला जाएगा। रिलोड किया, ये कह रहा है be the first person to ask a question. अब यहाँ पर ये थोड़ा सा अजीब लग रहा है, तो मैं एक काम करता हूँ, गेट बूटस्ट्रैप में जाता हूँ और गेट बूटस्ट्रैप में जाके बूटस्ट्रैप की डॉक्यूमेंटेशन में से कुछ निकालता हूँ कंपोनेंट धमाकेदार था, जिससे कि मैं ये बता सकूँ कि ये जो मेरा क्वेश्चन है वो यहाँ पर आप be the first person to ask a question, क्योंकि मुझे सिंपल ये इसमें समझ में नहीं आ रहा है। तो मैं यहाँ पर क्या लगा सकता हूँ, मैं इस टाइप का मीडिया ऑब्जेक्ट लगाना नहीं चाहता हूँ क्योंकि वो तो मैंने ऑलरेडी यूज़ कर लिया है उसके लिए, अपने क्वेश्चंस को लिस्ट करने के लिए। ये भी मैं नहीं लगाना चाहता हूँ, ब्रेड क्रम भी नहीं लगाना चाहता हूँ, और जम्बोट्रॉन से मैं कुछ देखता हूँ, अगर मुझे जम्बोट्रॉन से कुछ मिल जाता है तो मैं class is equal to lead, ये क्या है, मैं ये ये यूज़ कर सकता हूँ, be the first person to ask a question. तो एक काम करते हैं, फ्लूइड जम्बोट्रॉन यूज़ करते हैं, ठीक है। ये क्या करती है फ्लूइड जम्बोट्रॉन, मैं यहाँ पर ये फुल विड्थ जम्बोट्रॉन है, इसको कॉपी करके देखते हैं, अगर कुछ दिक्कत करेगी तो फिर देखेंगे वहाँ पर हम और काम करेंगे, मतलब इसको ठीक करने के। तो अभी के लिए मैं क्या करूँगा, इसको पेस्ट करता हूँ यहाँ पर, और ये जो be the first person to ask a question है इसको मैं यहाँ पर कट करके यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ यहाँ पर, और ये जो डबल कोट लगा रखा है मैंने एको में, इसको सिंगल कर देता हूँ क्योंकि डबल कोट तो ऑलरेडी अंदर है उसके, और इसको मैं बाद में ठीक कर दूंगा। अभी मैं इसको ऐसे ही रख के देखता हूँ कि ये मुझे रिजल्ट क्या दे रहा है, ठीक है। तो रिलोड किया इसको मैंने, एक फ्लूइड जम्बोट्रॉन आ गया, और no questions for this category यहाँ पे लिखता हूँ बड़ा बड़ा, और यहाँ पे लिख देता हूँ be the first person to ask a question, ठीक है। तो यहाँ पर ये मुझे अच्छा लग रहा है थोड़ा सा, हाँ जम्बोट्रॉन जज गया भाई यहाँ पर, तो जम्बोट्रॉन यहाँ पे जज गया। हो सकता है आप में से किसी को ना आए पसंद ये डिज़ाइन, तो भाई अगर पसंद ना आए डिज़ाइन तो आप अपने हिसाब से डिज़ाइन कर लो। डिज़ाइन का जो पसंद आना है वो बहुत सब्जेक्टिव होता है, तो मैंने ऑलरेडी बता रखी है ये सब बातें। तो मैं नो रिजल्ट्स फाउंड यहाँ पर लिख दूंगा, और यहाँ पर ये हेडिंग के तौर पे मैं इसको यूज़ नहीं करना चाहता हूँ। मैंने बताया कि हेडिंग टैग तब यूज़ किया जाता है जब एक्चुअल में हेडिंग हो, ठीक है। तो मैं अगर यहाँ पर पैराग्राफ लिखूँ तो कैसा लगेगा ये, मैं सी एस एस से इसको स्टाइल कर सकता हूँ। मेरे हिसाब से पी मैंने बना दिया, इसको काफ़ी है। ये एक पैराग्राफ के तौर पे मैं इसको लिखना चाहता हूँ, no results found, be the first person to ask a question, ठीक है। और ये बुल ट्रू तो मैंने वैसे ही लगाया था, इसको मैं हटाऊंगा नहीं, कमेंट आउट ज़रूर कर दूंगा ताकि आप लोगों को ये दिख जाए और आप लोग डीबगिंग वगैरह करना चाहो तो उसको हटा के कर लो। प्रोडक्शन के उसमें मैं रखने वाला नहीं हूँ इन सब चीज़ों को, जब मेरा फाइनल प्रोडक्शन में जाएगी एप्लीकेशन उसमें मैं रखूँगा नहीं। अब मैं ये दिखाना चाहता हूँ कि अगर मैं पाइथन में जाऊँ तो तो नहीं दिखा रहा कहीं जम्बोट्रॉन नहीं दिखा रहा है, जहाँ पर कुछ नहीं है वहाँ पे दिखा रहा है ये कि भाई नो रिजल्ट फाउंड।
आप लोग यहाँ पर इसकी साइजिंग को छोटा भी कर सकते हो। अब देखो इसका डिस्प्ले फोर लिखा हुआ है यहाँ पर, अगर कोई डिस्प्ले टू या डिस्प्ले थ्री क्लास होगी तो यहाँ पर देखो डिस्प्ले टू जो है वो और यहाँ पर बड़ा हो गया। अगर मैं डिस्प्ले फाइव कर दूँ इसको तो ये कुछ भी नहीं है, मतलब डिस्प्ले फाइव नहीं है, डिस्प्ले फोर सबसे छोटी थी यहाँ पर, तो डिस्प्ले फोर आप यहाँ पर जो यूज़ कर सकते हो। तो बूटस्ट्रैप की जो क्लासें हैं उनको आप आराम से यूज़ कर सकते हो। फॉर नाउ मुझे बिल्कुल सही लग रहा है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर नो रिजल्ट्स फाउंड और be the first person to ask a question, और नीचे मैं एक फॉर्म दिखा दूंगा कि भाई यहाँ पर फॉर्म है और एक सवाल पूछो, या फिर ऊपर जो है यहाँ पर एक फॉर्म डाल दूंगा जिससे कि यूज़र जो है क्वेश्चन पूछ पाएगा इस कैटेगरी का, और उसमें वो दो चीज़ें मतलब बेसिकली लिखेगा, एक तो जो क्वेश्चन का टाइटल है वो, जो दूसरी चीज़ है वो हो जाएगी डिस्कशन का, जो यहाँ पर मैंने डिस्क्रिप्शन लिखा है बेसिकली वो, ठीक है। तो अगर मैं आ जाऊँ थ्रेड में तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, थ्रेड डी ई एस सी और थ्रेड टाइटल मैं बेसिकली पूछूंगा, और मैं कहूँगा थ्रेड कैट आई डी जो है वो अपने आप ले ले। क्या है थ्रेड कैट आई डी, यहाँ से ले लेगा अपने आप, ठीक है। तो एक काम करते हैं यहाँ पर, ठीक है, एक काम क्या करते हैं कि एक फॉर्म बना देते हैं नीचे। तो एक फॉर्म बनाऊंगा मैं यहाँ पर, और फॉर्म को कहाँ से लेकर आऊँगा, मैं एक कॉपी पेस्टर हूँ तो बूटस्ट्रैप से ही लेकर आऊँगा। अभी तक मैंने यहाँ पर छपाई करी है, एच टी एम एल वगैरह ज़्यादा लिखी नहीं है, डिज़ाइनिंग ज़्यादा बनाई नहीं है, तो ऑब्वियसली बात है मैं बूटस्ट्रैप से ही लेकर आऊँगा। तो यहाँ पर मैं ये फॉर्म को पेस्ट कर दूँगा, ठीक है। राइट क्लिक करके format H T M L in P H P, format हो गया मेरा। अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा, क्योंकि मुझे ईमेल नहीं लिखना है, मुझे टाइटल लिखना है एक तो, ठीक है। और यहाँ पर मैं लिख दूँगा thread title elaborate your concern, ठीक है। तो मैं यहाँ पर इसको प्रॉब्लम कहता हूँ, problem title elaborate your problem, और ये जो स्मॉल है आ, इसको मैं लिख दूंगा keep your title as crisp as possible, title as crisp and short as possible. Short and crisp कर देता हूँ, थोड़ा अच्छा लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं शॉर्ट कर देता हूँ, यहाँ पर क्रिस्प कर देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर मैं लगाने वाला हूँ टेक्स्ट एरिया, तो ये सारे डिव हटा के मैं एक टेक्स्ट एरिया लेकर आऊँगा। कहाँ से, बूटस्ट्रैप से। तो टेक्स्ट एरिया ढूंढ रहा हूँ, कोई मज़ेदार सा मिल जाए मुझे चटपटा सा टेक्स्ट एरिया। तो यार कंट्रोल एफ बनाया ही हम लोगों के लिए है। तो टेक्स्ट एरिया देखो यहाँ पर, ये देखो एग्जाम्पल टेक्स्ट एरिया है, ये मुझे मिल गया। तो ये जो एग्जाम्पल टेक्स्ट एरिया है इसको मैं यहाँ से कर लूँगा कॉपी, कॉपी करके कर दूंगा अपनी स्क्रिप्ट में पेस्ट, कंट्रोल एस करके right click format H T M L in P H P. Formatting के बहुत सारे टूल्स हैं यार, कुछ भी यूज़ कर लेना फॉर्मेटिंग के लिए। बिल्कुल भी ऐसा नहीं है कि आप लोग को जो फॉर्मेटिंग के लिए एक ही चीज़ यूज़ करनी है, जो मैंने बताई है वही यूज़ करनी है, फिर किसी और ने कोई नई चीज़ बता दी आपको तो वही यूज़ करनी है, ना ना ऐसा नहीं है। कई टूल्स हैं, कुछ भी यूज़ करो, काम होना चाहिए बस, ठीक है। तो प्रॉब्लम टाइटल, और यहाँ पर मैं लिख दूंगा इलेबोरेट योर कंसर्न। तो मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर कंट्रोल जी करता हूँ, क्योंकि मैंने इलेबोरेट योर कंसर्न जो है वो लिखा हुआ था, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ elaborate your concern, ठीक है। और यहाँ पर मैं टाइटल लिख दूंगा, type is equal to text कर दूंगा इसको, और यहाँ पर I D is equal to कर दूंगा क्या, डी ई एस सी कर दूंगा, क्योंकि मेरे डेटाबेस में डी ई एस सी करके सेव है, थ्रेड डिस्क्रिप्शन थ्रेड टाइटल। तो यहाँ पर डी ई एस सी कर दिया I D, इसका नेम भी मुझे डालना पड़ेगा तभी तो जाएगा ये, नेम ना डालूंगा तब कैसे जाएगा, डी ई एस सी, और इसके बाद सेव किया इसको। सिमिलरली यहाँ पर भी मैं इसको टाइटल कर दूंगा और लिख दूंगा यहाँ पर मैं name is equal to title. अब ये name is equal to title है, ये इससे पहचाना जाएगा। ये जो मेरा dollar underscore post super global होता है वो क्या करता है, वो सुपर ग्लोबल इस नाम से इसको पहचानता है, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखना आप लोग। और यहाँ पर ये जो टाइटल है इसको ईमेल हेल्प जहाँ जहाँ लिखा हुआ है वहाँ टाइटल कर दो, कंट्रोल एस कर दो, I D is equal to इसका टाइटल नहीं करना मुझे, I D नहीं तो सेम हो जाएगी दो जगह। I think this is good यार, इसको सेव करते हैं, ज़्यादा हम लोग जो है टेंशन नहीं लेते हैं। हमें एक सिंपली यहाँ पर एक फॉर्म डालना था, वो हमने डाल दिया है, लेकिन फॉर्म में चाहता हूँ इसके ऊपर आए, यहाँ पर ब्राउज क्वेश्चंस के ऊपर फॉर्म आए, ठीक है। तो इस चीज़ को करने के लिए हम क्या करेंगे, जो ब्राउज क्वेश्चंस लिखा हुआ है उसके ऊपर फॉर्म आए, एक कंटेनर बना लेंगे यहाँ पर, ठीक है। तो मैं यहाँ पर डिव डॉट कंटेनर बनाऊँगा, इसके अंदर डाल दूंगा फॉर्म, और फॉर्म से भी पहले क्या डालूंगा, ये एच वन डाल दूंगा, ठीक है। और मैं यहाँ पर डाल दूंगा ask a question, ask a question या start a discussion, start a discussion. Control S से सेव कर दिया इसको, रिलोड करता हूँ। अब ये ब्लू कलर है, इसको मुझे ग्रीन करना है क्योंकि पूरी मेरी वेबसाइट ग्रीन है, और ग्रीन क्या होता है, ग्रीन सक्सेस होता है। याद रखना बूटस्ट्रैप में जो ग्रीन कलर होता है वो सक्सेस बोलते हैं उसको, ठीक है। अब ये बूटस्ट्रैप वालों से पूछो क्यों बोलते हैं सक्सेस। ग्रीन वैसे सक्सेस ही होता है, ग्रीन ज़्यादातर सक्सेस में ही झंडा, हरा झंडा दिखाया जाता है, बट ठीक है यार, अभी के लिए स्टार्ट अ डिस्कशन। यहाँ पर प्रॉब्लम टाइटल, प्रॉब्लम डिस्कशन आप लिखो, और यहाँ पे सारे के सारे क्वेश्चंस को जो है आप आस्क कर सकते हो। अब देखो मैं आप लोगों को दिखाऊंगा, अगर आप लोगों ने क्वेश्चंस नहीं पूछे हैं, मान लो यहाँ पर पूछे हैं ऑलरेडी क्वेश्चंस हैं, तो वो ये क्यों बोलेगा कि क्वेश्चन नहीं है, तो वो आपको क्वेश्चंस दिखाएगा, वरना वो आप लोगों को क्या दिखाएगा, वरना वो आप लोगों को ये दिखाएगा इस तरह से, नो रिजल्ट्स फाउंड, ठीक है। Be the first person to ask a question, ऐसे पहले महापुरुष बनो जिसने सवाल पूछा, ठीक है। तो यहाँ पर स्टार्ट अ डिस्कशन, मैं चाहता हूँ कि यहाँ पर टाइटल जैसे कोई लिखे और कंसर्न यहाँ पर जैसे कोई लिखे, ये जो मेरा, ये मेरी इन्फॉर्मेशन जो है टाइटल और कंसर्न के अंदर जो आ रही है, मैं चाहूँगा वो ऐड हो जाए कहाँ पर, वो ऐड हो जाए मेरी डेटाबेस के अंदर। कौन से डेटाबेस के अंदर, ये थ्रेड वाले डेटाबेस के अंदर। तो मैं जो थ्रेड यूज़र आईडी है अभी के लिए ज़ीरो कर दूंगा, क्योंकि मैं लॉगिन सिस्टम अभी नहीं बना रहा हूँ। तो मैं ऐसा करूँगा कि कोई भी आके कुछ भी पटक सकता है, यहाँ पे कुछ भी यहाँ पर लिख सकता है, ठीक है।
चलो बढ़िया। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे कि जैसे ही कोई सबमिट करेगा इस फॉर्म को, हम यहाँ पर एक पोस्ट रिक्वेस्ट मारेंगे इस पेज पर और हम लोग लिखेंगे कि जैसे ही कोई पोस्ट रिक्वेस्ट मारता है इस पेज पर, वैसे ही ये जो सारी डिटेल्स हैं ये डेटाबेस में सेव हो जाएं और उसी के साथ साथ क्या हो, एक अलर्ट हमें मिल जाए, एक अलर्ट यहाँ पे मिल जाए कि भाई आपका जो क्वेश्चन है वो ऐड हो चुका है, वेट करो और यूज़र्स आंसर करेंगे। इस टाइप से कुछ एक अलर्ट दिखा देंगे और आपका जो क्वेश्चन है वो फिर इस तरह से यहाँ पर आ जाएगा, जैसे कि मेरे यहाँ पाइथन में दिखा रहा है, यहाँ पर आपका क्वेश्चन आ जाएगा। तो आप उसको खोलोगे तो ये इस तरह से दिखाई देगा, पोस्टेड बाय आ जाएगा यहाँ पर, और उसके बाद कोई डिस्कशन अगर कर रहा है तो यहाँ पर आ जाएगा। इन द मीन टाइम मैं क्या करूँगा कि जिस तरह से मैंने ये बताया है कि अगर कुछ नहीं है यहाँ पर तो क्या लिख कर आ रहा है, तो ये लिख कर आ रहा है, सॉरी मैं एक ऐसे थ्रेड में जाता हूँ, एक ऐसी कैटेगरी में जाता हूँ जिसमें कोई क्वेश्चन नहीं है, no results found, no questions found कहना चाहिए, नो थ्रेड्स फाउंड मैं कर देता हूँ उसको, क्योंकि रिजल्ट्स का कोई मतलब नहीं है, सर्च रिजल्ट्स नहीं है, ये थ्रेड्स हैं। तो यहाँ पर थ्रेड यहाँ पर लिख देता हूँ मैं, नो थ्रेड्स फाउंड, तो नो रिजल्ट्स जहाँ लिखा है वहाँ नो थ्रेड्स करना है, नो थ्रेड्स फाउंड, ठीक है। और यहाँ पर सेम लॉजिक यूज़ करके मैं इसमें जाऊँगा अपने thread dot P H P में, और इसमें भी मैं वही करूँगा कि यार अगर वाइल लूप के अंदर गया ही नहीं तब क्या होना चाहिए, तब वही शो होना चाहिए जो कि मैंने अभी बताया आपको। तो अगर वाइल लूप के अंदर गया ही नहीं तो ये इस तरह से शो हो जाए, और नो रिजल्ट ही यहाँ पर बना देता हूँ इस तरह से, मैं कहूँगा no result is equal to true, और अंदर गया तो नो रिजल्ट फॉल्स हो जाए। तो सेम लॉजिक के अंतर्गत ये काम करेगा। तो इसमें मैंने ऑलरेडी आपको समझा दिया लॉजिक इसका, इसको मैं फॉल्स कर देता हूँ नो रिजल्ट को, और देखता हूँ ये क्या काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है इस पेज में। तो अगर मैं जाऊँ पाइथन के क्वेश्चन में, ये वाले में, तो इसमें कोई भी क्वेश्चन नहीं है, लेकिन यहाँ शो नहीं कर रहा है यार, ऐसा क्यों हो रहा है। तो मैंने यहाँ पर क्या लिखा है, मैंने यहाँ पर लिखा है कि भाई देखो जो वाइल लूप है उसके अंदर अगर जा रहा है ये तो फॉल्स हो जाए, वरना ट्रू हो जाए, और अगर ये ट्रू है तो मैंने यहाँ पर नो थ्रेड्स फाउंड लिखा है thread dot P H P में। तो क्या प्रॉब्लम आ रही है, मैं इसको ज़रा रिलोड करता हूँ। मैंने इसको रिलोड किया, ज़रा मैं इसका पेज सोर्स देखता हूँ, और यहाँ पर मैंने इसमें ऐड तो किया यार, if no result, no result को ट्रू किया, अगर गया तो फॉल्स किया, इसके अंदर अगर जाता है ये तो मैंने फॉल्स किया है। तो यहाँ पर मैं बस ये देख रहा हूँ यार कि ये फॉल्स क्यों हो जा रहा है नो रिजल्ट। मैं एक काम करता हूँ, ये चीज़ प्रिंट करता हूँ, और ये काफ़ी स्ट्रेंज है यार, मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि ये यहाँ पर परेशान करेगा मुझे। मैं बस देख रहा हूँ यहाँ पर दिक्कत क्या आ रही है। इसको अगर मैं रिलोड करूँ तो मेरा वैरडम भी नहीं आ रहा है, ये कैसा मजाक है। तो ऐसा क्यों हो रहा है, मेरा वैरडम भी नहीं आ रहा है। तो मैं अगर यहाँ पर वैरडम जो है मेरा बूल मेरा शो ही नहीं हो रहा है। तो thread dot P H P के अंदर मैं जब एको करा रहा हूँ इसको तो ये क्यों नहीं हो रहा है, ये मैं देखता हूँ। क्या इसमें कुछ कंडीशन लगी हुई है ऊपर से? नहीं यार, कंडीशन तो नहीं लगी हुई है। अगर मैं यहाँ पर एको कुछ और कराऊँ, यहाँ पर ये भी मैं चेक करता हूँ, अगर मैं एको दिस इज़ गुड कराऊँ तो क्या ये शो हो रहा है? ये देख रहा हूँ मैं, ये भी शो नहीं हो रहा है। ये हो क्या रहा है फिर? दिस इज़ गुड भी नहीं आ रहा है इस पेज पे, यानी कि forum thread dot P H P मेरा बिल्कुल भी अपडेट नहीं हो रहा है। ये कैसा मजाक है, मैं यहाँ पर कुछ भी लिख रहा हूँ तो वो मेरा शो नहीं हो रहा है, ऐसा क्यों? Okay, I see I see I see, मैंने इसको कमेंट आउट कर रखा है, ये एच टी एम एल कमेंट के अंदर है, माई बैड। तो ये सारा का सारा H T M L comment के अंदर है। ये देखो, ये मैंने कमेंट आउट कर रखा है यहाँ पर। तो बेसिकली मैं जब इसको कोड करूँगा तब ये मेरे काम आएगा। तो अभी के लिए मैं क्या करता हूँ, इसको मैं ये एक्चुअली हाईलाइट नहीं कर रहा फॉर सम रीज़न, मैंने ये एक एच टी एम एल कमेंट में इनक्लोज कर रखा है, जैसे कि आप देख सकते हो। तो ये जो चीज़ है ये यहाँ पर मिलेगी ही नहीं मुझे, ठीक है। तो ये जो एच टी एम एल कमेंट है मेरा, इसको मैं अभी छोड़ देता हूँ ऐसे कैसे ही, और हम लोग आएंगे अगले वीडियो में और देखेंगे कि किस तरह से ये जो फॉर्म है हमारा ये मैं सबमिट करा सकता हूँ, फिर यहाँ पर जो चीज़ें काम नहीं कर रही हैं उनको किस तरह से हम काम करवा सकते हैं। So guys at this point अगर आप लोगों ने अभी तक पी एच पी की ये playlist एक्सेस नहीं करी है मेरी, तो इसको ज़रूर एक्सेस कर लेना, क्योंकि यही वो जगह है जहाँ पर मैं स्टार्टिंग से लेकर एंड तक आप लोगों को सारी चीज़ें बता रहा हूँ। एक एक चीज़ मैंने यहाँ पर आप लोगों को बताई है स्टेप बाय स्टेप, तो इसको ज़रूर एक्सेस करना। और आने वाले वीडियो में हम ऑथेंटिकेशन को भी ऐड करेंगे। मैं ऑथेंटिकेशन के लिए लीस्ट कंसर्न हूँ इस पॉइंट पर, क्योंकि मैंने ऑलरेडी एक ऑथेंटिकेशन करके प्रोजेक्ट बनवा दिया है आप लोगों को, तो ऑथेंटिकेशन में उतनी दिक्कत आप लोगों को नहीं आएगी। तो मैं वो चीज़ें कवर करने की कोशिश कर रहा हूँ जो चीज़ें ऑलरेडी मतलब आप लोगों को शायद परेशान करें, तो मैं ऑथेंटिकेशन को इसलिए एंड में लूँगा। मैं अभी एक इस फोरम को ऐसा बना रहा हूँ कि कोई भी आके इस पर पोस्ट करके चला जाए और क्वेश्चन वगैरह पूछ के चला जाए, ठीक है। तो उस हिसाब से मैं इसको जो है बना रहा हूँ। तो आई होप कि आप लोगों को ये चीज़ समझ में आ गई होगी जो जो मैंने बताया इस वीडियो में। हम अगले वीडियो में वापस आएंगे और देखेंगे कि किस तरह से इस चीज़ को जो है हम कंप्लीट कर सकते हैं। वैसे डिज़ाइन वाइज तो यार ये बहुत ही धमाकेदार दिख रहा है हमारा ये जो फोरम वेबसाइट है। और आपको कैसा लगा डिज़ाइन यार थोड़ा कमेंट में मुझे ज़रूर बताओ, क्योंकि मुझे तो ये डिज़ाइन से प्यार हो चुका है, ठीक है। तो अगर ये playlist एक्सेस नहीं करी बाय एनी चांस, तो मैं चाहूँगा यहाँ क्लिक करके आप इसे बुक मार्क करें और यहाँ क्लिक करके इसको सेव कर लें, इसको अपना बना लें। और उसी के साथ साथ अगर आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो काइंडली इसको लाइक भी ज़रूर कर देना। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.